Hello friends, welcome my channel JMS study point. आज हम हिंदी के 2009 से लेकर 2022 तक जितने भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन Bihar Board में पूछे गए हैं वो सभी पढ़ेंगे। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है, रोज कहानी की नायिका कौन है? रोज कहानी की नायिका कौन है? मालती है। और रोज कहानी के लेखक कौन है? तो सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा मालती। अगला क्वेश्चन, अर्धनारीश्वर किसकी रचना है? अर्धनारीश्वर रामधारी सिंह दिनकर की रचना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा दिनकर की। अगला क्वेश्चन, संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? तो जयप्रकाश नारायण ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा जयप्रकाश नारायण। अगला क्वेश्चन, उसने कहा था किस वर्ष की रचना है? उसने कहा था 1915 ईस्वी की रचना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालकृष्ण भट्ट किस काल के रचनाकार हैं? बालकृष्ण भट्ट आधुनिक काल के रचनाकार हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा आधुनिक काल। अगला क्वेश्चन, एक लेख और एक पत्र के लेखक हैं। एक लेख और एक पत्र के लेखक कौन है? तो भगत सिंह। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, इनमें से कौन सी रचना जगदीश चंद्र माथुर की है? इनमें से कौन सी रचना जगदीश चंद्र माथुर की है? बातचीत है या ओ सदा नीरा है या तिरिछ है या हंसते हुए मेरा अकेलापन? जग, जगदीश चंद्र माथुर की रचना ओ सदा नीरा है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ओ सदा नीरा। अगला क्वेश्चन, सिपाही की माँ के रचनाकार हैं। सिपाही की माँ के लेखक मोहन राकेश है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा मोहन राकेश। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, जूठन क्या है? जूठन क्या है? एक आत्मकथा है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा आत्मकथा। अगला क्वेश्चन, हंसते हुए मेरा अकेलापन किस विधा की रचना है?
हंसते हुए मेरा अकेलापन डायरी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से प्रेम की पीर के कवि हैं। इनमें से कौन प्रेम के पीर के कवि हैं? घनानंद है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा घनानंद। अगला क्वेश्चन, सूरदास किस भाषा के कवि हैं? सूरदास ब्रज भाषा के कवि हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ब्रज भाषा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, तुलसीदास का बचपन का नाम क्या था? तुलसीदास का बचपन का नाम राम बोला था। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा राम बोला। नभादास के दीक्षा गुरु कौन थे? उनके दीक्षा गुरु स्वामी अग्रदास थे। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, भूषण को भूषण की उपाधि किसने दी थी? भूषण को भूषण की उपाधि किसने दी थी? तो राजा रुद्र शाह ने दी थी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, तुमुल कोलाहल कलह में किसकी रचना है? तुमुल कोलाहल कलह में किसकी रचना है? तो जयप्रकाश सॉरी जयशंकर प्रसाद की रचना है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा जय पर, जयशंकर प्रसाद। अगला क्वेश्चन, पुत्र वियोग किसकी रचना है? पुत्र वियोग किसकी रचना है? तो सुभद्रा कुमारी चौहान की। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से शुद्ध शब्द कौन है? इनमें से शुद्ध शब्द कौन है? तो अध्ययन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा अध्ययन। अगला क्वेश्चन, मुक्तिबोध का जन्म स्थल है। मुक्तिबोध का जन्म स्थान कहाँ है? तो मध्य प्रदेश में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन, अधिनायक किस कवि की रचना है? अधिनायक किस कवि की रचना है? तो रघुवीर सहाय की रचना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, वार्तालाप का संधि विच्छेद क्या है?
वार्त प्लस अलाप। वार्तालाप का संधि विच्छेद वार्त प्लस अलाप है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, नायक का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ने प्लस अक। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अन्वेषण का संधि विच्छेद क्या होगा? तो अन्वेषण का संधि विच्छेद अनु प्लस एशन। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, उद्गम का संधि विच्छेद क्या होगा? उद्गम का संधि विच्छेद क्या होगा? तो उत प्लस गम। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, निश्चल का संधि विच्छेद। निश्चल का संधि विच्छेद क्या होगा? तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, लुटेरा में कौन सा प्रत्यय है? लुटेरा में कौन सा प्रत्यय है? तो एरा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, एरा। अगला क्वेश्चन, अज्ञान में कौन सा उपसर्ग है? अज्ञान में कौन सा उपसर्ग है? तो अ है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, राजकुमार कौन सा समास है? तत्पुरुष समास है राजकुमार में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, दाल रोटी के समास का नाम बताएँ। दाल रोटी कौन सा समास है? तो द्वंद्व समास है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, घनश्याम कौन सा समास है? घनश्याम कर्मधारय समास है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। चौराहा कौन सा समास है? जिसमें संख्या आता हो, जैसे चौराहा, उसे द्विगु समास कहते हैं। चौराहा या त्रिकाल या पंच पंचतत्व, ये सब द्विगु समास है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पीताम्बर कौन सा समास है? पीताम्बर कौन सा समास है? पीताम्बर बहुव्रीहि समास है। बहुव्रीहि समास किसे कहते हैं? जिस समास में कोई पद प्रधान नहीं होता, बाहर से आकर कोई अन्य पद प्रधान हो जाता है, जैसे नीलकंठ, दशानन, पीताम्बर, जिसका पीला है अंबर।
गणेश। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा बहुव्रीहि समास है। अगला क्वेश्चन, पय का पर्यायवाची शब्द क्या है? पय का पर्यायवाची शब्द क्या है? पय का पर्यायवाची शब्द दूध है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, अनुराग का विलोम क्या होगा? अनुराग का उल्टा विराग। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा विराग। अगला क्वेश्चन, ज्ञानेंद्र पति रचित कविता का नाम क्या है? ज्ञानेंद्र पति रचित कविता का नाम गांव का घर है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा ज्ञानेंद्र पति रचित कविता का नाम गांव का घर है। अगला क्वेश्चन, कृष्ण का विलोम, कृष्ण का उल्टा क्या होगा? सफेद। कृष्ण क्या थे? तो सांवले थे, काले थे, उनका उल्टा क्या होगा? सफेद। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सफेद। अगला क्वेश्चन, स्थावर का विलोम क्या है? स्थावर का विलोम स्थिर है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा स्थिर। अगला क्वेश्चन, नर का विपरीतार्थक शब्द क्या है? नारी होगा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा नारी। अगला क्वेश्चन, स्तुति का विलोम, स्तुति का उल्टा क्या होगा? निंदा होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा निंदा। अगला क्वेश्चन, संध्या का विलोम, संध्या का विलोम प्रातः होगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, शिव का उपासक कहलाता है। शिव का उपासक क्या कहलाता है? शैव। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा शैव कहलाता है। अगला क्वेश्चन, अपने पैरों पर खड़ा होना मुहावरे का अर्थ। अपने पैरों पर खड़ा होना स्वावलंबी होना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? आसमान टूटना मुहावरे का अर्थ अचानक मुसीबत आना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, घाट घाट का पानी पीना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? बहुत अनुभवी होना। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा बहुत अनुभवी होना। अगला क्वेश्चन, त्राही त्राही करना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? स्वर्ण का विशेषण क्या होगा?
स्वर्ण का विशेषण स्वर्णम होगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगर अगला क्वेश्चन, जगत का विशेषण क्या होगा? जगत का विशेषण। अगला क्वेश्चन, दिन का विशेषण दैनिक होगा। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, करबक शीर्षक कविता किस महाकाव्य का अंश है? करबक शीर्षक कविता किस महाकाव्य का अंश है? तो पद्मावत का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, पद्मावंश, पद्मावत का अंश है। अगला क्वेश्चन, तलवार शब्द का विलोम। तलवार शब्द का विलोम होगा सायक। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा सायक। अगला क्वेश्चन, उसने कहा था कहानी के कहानीकार कौन है? उसने कहा था के लेखक कौन है? तो चंद्रधर शर्मा गुलेरी हैं। उसने कहा था कहानी के लेखक। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, सूरसागर के कवि है। सूरसागर के कवि सूरदास हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है सूरदास। अगला क्वेश्चन, संपूर्ण क्रांति के रचनाकार कौन है? संपूर्ण क्रांति के रचनाकार जयप्रकाश नारायण है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा जयप्रकाश नारायण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उषा शीर्षक कविता के कवि कौन है? तो शमशेर बहादुर सिंह है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, आकर्षण शब्द का विलोम क्या होगा? इसका आंसर आप कमेंट में बताइए। अगला क्वेश्चन, पृथ्वी। पृथ्वी पृथ्वी के लेखक कौन है? तो नरेश सक्सेना। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा नरेश सक्सेना। अगला क्वेश्चन, क्लर्क की मौत। क्लर्क की मौत के लेखक कौन है? अंतोन चेखव। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, क्लर्क की मौत के लेखक अंतोन चेखव है। अगला क्वेश्चन, हार जीत। हार जीत के लेखक कौन है? हार जीत के लेखक अशोक वाजपेयी हैं। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, पेशगी। पेशगी क्या है?
कहानी है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, पेशगी एक कहानी है। अगला क्वेश्चन, रामानुज शब्द कौन सा समास है? रामानुज बहुव्रीहि समास है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, हंसते हुए मेरा अकेलापन शीर्षक पाठ के अनुसार सुरक्षा कहाँ है? हंसते हुए मेरा अकेलापन शीर्षक पाठ के अनुसार सुरक्षा सूरज की रोशनी में है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, सूरज की रोशनी में। अगला क्वेश्चन, जया सिंह किस शाखा के कवि हैं? किस शाखा के कवि है? तो प्रेम मार्गी शाखा के कवि है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, प्रेम मार्गी। अगला क्वेश्चन, प्रेमचंद किस काल के रचनाकार हैं? प्रेमचंद भक्ति काल के रचनाकार हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगति और समाज क्या है? प्रेमचंद आधुनिक काल के रचनाकार हैं। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, आधुनिक काल के रचनाकार है। अगला क्वेश्चन, नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगति और समाज क्या है? नामवर सिंह द्वारा लिखित प्रगति और समाज क्या है? तो आलोचना है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, आलोचना। अगला क्वेश्चन, आ ई उ क्या है? दीर्घ स्वर है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, लहना सिंह लहना सिंह किस कहानी का पात्र है? लहना उसने कहा था कहानी का पात्र है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, उसने कहा था। अगला क्वेश्चन, छत से उतरी हुई लता किस कारक का उदाहरण है? छत से उतरी हुई लता किस कारक का किस कारक का उदाहरण है? तो अपादान कारक का। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, कुबेर शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? कुबेर जो धन को रखते हैं उन्हें कुबेर कहते हैं, उनका पर्यायवाची क्या होगा? तो धनद होगा। ऑप्शन डी धनद। अगला क्वेश्चन, बातचीत साहित्य की कौन सी विधा है?
बातचीत साहित्य कौन सी विधा है? तो निबंध है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, निबंध है। अगला क्वेश्चन, तुलसीदास का मुंह बोला नाम क्या था? तुलसीदास का मुंह बोला नाम राम बोला था। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना कौन सी है? ओम प्रकाश वाल्मीकि की रचना कौन सी है? तो जूठन, और ये एक आत्मकथा है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, शब्दांश कितने प्रकार के होते हैं? शब्दांश पांच प्रकार के होते हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा, शब्दांश पांच प्रकार के होते हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में शुद्ध वाक्य कौन है? इनमें से शुद्ध वाक्य है साहित्य और जीवन का अभिन्न संबंध है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, रोज शीर्षक कहानी के लेखक कौन है? रोज शीर्षक कहानी के लेखक अज्ञेय है। सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, हिंदी में कुल कितने सर्वनाम हैं? हिंदी में कुल ग्यारह सर्वनाम हैं। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। प्यारे नन्हे बेटे को, प्यारे नन्हे बेटे के कवि कौन है? तो विनोद कुमार शुक्ल। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, गांव का घर कविता के रचयिता कौन है? गांव का घर के कवि कौन है? तो ज्ञानेंद्र पति है। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? शिक्षा शीर्षक निबंध के निबंधकार कौन है? जय कृष्णमूर्ति। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, भीख शब्द क्या है? भीख शब्द क्या? तद्भव है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज कर लीजिए। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। भगवान श्री कृष्ण किस कवि के पूज्य थे? भगवान श्री कृष्ण सूरदास के पूज्य थे। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, आपकी पाठ्य पुस्तक में नभादास की कविता किन दो कवियों के बारे में है?
नभादास की कविता के किन दो कवियों के बारे में है? तो कबीर एवं सूरदास के बारे में है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, नाला शब्द का स्त्रीलिंग रूप क्या है? नाली होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, तिरिच कहानी के कहानीकार कौन है? तिरिच कहानी के कहानीकार कौन है? इसके लेखक उदय प्रकाश है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। तिरिच कहानी बहुत दर्द भरी कहानी थी और अच्छी भी है। अगला क्वेश्चन, शिवराज भूषण में कितने अलंकारों का निरूपण हुआ है? शिवराज भूषण में 105 अलंकारों का निरूपण हुआ है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, छोड़ काम दौड़कर आई माँ कहकर जिस समय पुकारा, किस कविता की पंक्ति है? ये किस कविता की पंक्ति है? तो पुत्र वियोग की। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर है, पुत्र वियोग कविता की ये पंक्ति है। अगला क्वेश्चन, बात बनाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? बात बनाने का मुहावरे का अर्थ होगा बहाना करना। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है, बहाना करना। अगला क्वेश्चन, अर्थ की दृष्टि से वाक्य के कितने भेद होते हैं? अर्थ की दृष्टि से वाक्य के आठ भेद होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा, आठ भेद होते हैं। अगला क्वेश्चन, शब्द का पर्यायवाची है। चाय शब्द कौन लिंग है? चाय शब्द स्त्रीलिंग है, स्त्रीलिंग है। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, पुरस्कार शब्द का विलोम, पुरस्कार का विलोम क्या होगा? दंड होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, पुरस्कार का उल्टा दंड होगा। अगला क्वेश्चन, वर्ण के आधार पर संधि के कितने भेद होते हैं? वर्ण के आधार पर संधि के तीन भेद होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। स्वर संधि और व्यंजन संधि और विसर्ग संधि, ये तीन भेद होते हैं। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, दक्षिण शब्द कौन सी संज्ञा है?
किसी व्यक्ति, वस्तु या स्थान का बोध कराता है उसे व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे दक्षिण, दक्षिण व्यक्तिवाचक संज्ञा है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, बहुजन संप्रेषण के माध्यम पुस्तक किसने लिखी है? बहुजन संप्रेषण के माध्यम पुस्तक किसने लिखी है? तो जगदीश चंद्र माथुर ने। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर होगा। अगर इस वीडियो पर आपका अच्छा रिस्पॉन्स मिलता है तो इसका पार्ट टू आएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। मोहन राकेश रचित नाटक नाटक संग्रह है। मोहन राकेश रचित नाटक संग्रह किसका है? तो आषाढ़ का एक दिन। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन, तुलसीदास की पत्नी का क्या नाम था? तुलसीदास की पत्नी का नाम रत्नावली था। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन है, हार जीत किस प्रकार की रचना है? हार जीत पद कविता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, अतिरिक्त शब्द में कौन सा उपसर्ग है? अतिरिक्त शब्द में अति उपसर्ग है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। अगला क्वेश्चन, गंगा शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? गंगा शब्द का पर्यायवाची क्या होगा? मंदाकिनी होगा। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, मंदाकिनी। अगला क्वेश्चन है, दांत गिनना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? दांत गिनने का मुहावरे का अर्थ होता है उम्र का पता लगाना। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा, उम्र का पता लगाना। अगला क्वेश्चन, विकास शब्द में उपसर्ग है। विकास शब्द में कौन सा उपसर्ग है? विकास शब्द का उपसर्ग होगा वी. ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक नहीं किया तो प्लीज कर ली, कर दीजिए।